नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका क्रियेटिव धिंकिंग में और मेरी छोटी सी बालकनी और बालकनी गार्डन में देखे अभी अभी बारिस हुई है और बहुत ही अच्छा मोसम हो रहा है और हमारी बालकनी पूरी ग्रीन भी से भरी हुई है तो बहुत ही अच्छा लगता है यहां बैटकर तो आज की वीडियो बस मेरा ऐसे ही मन किया कि बारिस हो रही है तो इतना अच्छा बाहर ग्रीन ग्रीन है हमारी बालकनी भी पूरी हर्याली से भरी हुई है तो क्यो न एक अचा सा वीडियो Guin Libya बनाओ, Soo दूस्तोँ आप भी अपनी बालकनी में अपके पास जित्टी भी जगह है अपनी बालकनी को पूरा ग्रीनsome से भर दें और सुल्दर बनाएं आप देखेंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा आप अपनी बालकली में जैसे ही आयांगे चाय पीएंगे वहाँ बैटकर और थोड़ा बहुत भी टाइम वहाँ गुजारेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और यह सब करते रहने से माइंड भी बहुत फ्रेस र फालकनी में मैंने अपना खाद भी बनाया हुआ है इस बड़े वाले में नीचे जो पहले बन गया है वो है और और नया मैंने अभी बना इसमें रखा है छोटे से मटके में तो लगबग एक महिने में यह मेरा तयार हो जाएगा इसमें मेरा पिछली जो मैंने पिछले महिन बनाया था वो मैंने इसमें कर दिया है और बहुत ही अच्छा घ्र में गज़िए तो आप अपना खाथ भी बना सकते हैं ऐसे ही चोटी-छोटी जो मटके होते हैं उसमें से डाल कर आप अपना खाथ अपने घर बनाए और अपने पोधों में दें और बिलकुल सुद और कि अन्यान थन क्या करें गार्णिंग करें उद्धन्ध में सांप सुतर हैं याका अगर आप को मेरी वीडियो तो थो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को मेरी बालकनी अगर आपको अच्छी लगी हो ग्रीन डी से भरी-भरी थैंक यू वेरी माच